भक्तों, अगर आप कोई भी दो लोगों में लड़ाई करवाना चाहते हैं तो आज का हमारा यह टोटका आपका काम 100% करेगा। जी हाँ भक्तों, आज के हमारे इस टोटके से आप घर बैठे ही कोई भी दो इंसानों में लड़ाई करवा सकते हैं और उन्हें हमेशा के लिए अलग कर सकते हैं। नमस्कार भक्तों, एक बार फिर से आपका हमारे गुरुजी Astrologer अखिलेश्वर साधक जी के इस यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। भक्तों, अगर आपने भी अभी तक हमारे गुरुजी Astrologer अखिलेश्वर साधक जी के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी आने वाली और भी ऐसी वीडियोस की जानकारी आपको आसानी से मिल सके। चलिए भक्तों, अब बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस टोटके को। सबसे पहले भक्तों, आपको एक लहसुन की एक कली लेनी है और उस पर आपने उन दोनों का नाम लिख लेना है जिनमें आप लड़ाई करवाना चाहते हैं। जैसे कि मान लीजिए उन दोनों का नाम है सोहन और सपना, तो आपको इस कली की एक तरफ लिख लेना है सोहन और दूसरी तरफ आपको लिखना है सपना। देखिए बिल्कुल इस तरीके से। इसके बाद भक्तों, आपको एक सुई लेनी है और इसे लहसुन की कली के एकदम बीच में से निकाल देना है। भक्तों, आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि यह सुई आपको दोनों लिखे हुए नाम के बीच से निकालनी है। देखिए बिल्कुल इस तरीके से। ठीक है भक्तों, यह सब करने के बाद भक्तों आपको यह लहसुन और इसमें लगी हुई सुई इस तरीके से अपने हथेली पे रख लेना है और फिर आपको 11 बार इस मंत्र का उच्चारण करना है। मंत्र है ओम क्रीं क्रीं अलग क्रूं भगवते क्रीं क्रीं फट स्वाहा। दोस्तों, मंत्र जाप आपको उन दोनों का चेहरा अपने दिमाग में रखना है जिन्हें आप अलग करना चाहते हैं। दोस्तों, यानी कि जिनका नाम आपने इस कली पे लिखा है उन दोनों का ध्यान करते हुए 11 बार बोलना है ओम क्रीं क्रीं अलग क्रूं भगवते क्रीं क्रीं फट स्वाहा। मंत्र जाप के बाद भक्तों, आपको लहसुन की यह कली और इसमें लगी हुई सुई को किसी भी सुनसान जगह ले जाकर मिट्टी में गाड़ देना है और वहां से चुपचाप सीधे घर चले आना है। भक्तों, आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि जब आप इसे मिट्टी में गाड़ कर वापस अपने घर आ रहे हों तो आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना। तो भक्तों, जैसे ही आपका टोटका पूरा होगा उसके सिर्फ 2 दिन बाद ही उन दोनों में लड़ाई होनी शुरू हो जाएगी और वह फिर एक दूसरे की शक्ल भी नहीं देखेंगे। भक्तों, वैसे तो हमने आपको इस टोटके की पूरी जानकारी वीडियो में ही दे दी है, उसके बावजूद अगर आपको कुछ भी समझ में ना आया हो या फिर आपको इस टोटके से कोई भी फल प्राप्त ना हो तो दोस्तों आप हमारे गुरुजी से Astrologer अखिलेश्वर साधक जी से संपर्क कर सकते हैं। आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करके हमारे Astrologer अखिलेश्वर साधक जी से अपनी किसी भी शंका का समाधान करवा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।